नमस्कार, REET 2022 TOP MCQ में आपका स्वागत और अभिनंदन है। आज हम बात करेंगे भूकंप और ज्वालामुखी, जो कि रीट में एक नए सिलेबस के रूप में जुड़ा है। और भूकंप और ज्वालामुखी को लेके क्या प्रश्न बन सकते हैं, कैसे प्रश्न हमें पूछे जाएंगे, उन पर हम लोग बात करते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले भूकंप की और उसके बाद करते हैं हम ज्वालामुखी की। देखिए, भूकंप और ज्वालामुखी को पढ़ने से पहले आपको सामान्य पता होना चाहिए कि भूकंप क्या होता है। तो भूकंप का मतलब होता है कि जो हमारी पृथ्वी है, इसमें जो है प्राकृतिक या मानव जनित कारणों से यदि भूमि में कोई न कोई कंपन होता है तो उसे हम भूकंप की संज्ञा देते हैं। सामान्यतः भूकंप किसे कहते हैं यहां नहीं पूछा जाता है, लेकिन भूकंप के कारणों का जब हम अध्ययन करते हैं तो उसमें हमें भूकंप के प्रकार को लेके पूछा जाता है और भूकंप की उत्पत्ति को लेके, भूकंपीय तरंगों को लेके प्रश्न हमसे पूछे जाते हैं। तो जितने भी प्रश्न भूकंप के संबंध में पूछे जाने की संभावना है उन सभी प्रश्नों की हम लोग बात करते हैं। तो शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न से। सबसे पहला प्रश्न है, वह बिंदु जहां भूकंपीय तरंगें सर्वप्रथम अनुभव की जाती है कहलाता है। A focus, B epicentre, C isoseismal line और डी वीवर। देखिए, वह बिंदु जहां भूकंपीय तरंगें सर्वप्रथम अनुभव की जाती है, तो सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि भूकंप की उत्पत्ति कहां होती है और उसका अनुभव कहां पर किया जाता है। तो यदि हम बात करें, यह जो हमारी पृथ्वी की संरचना है, यह है धरातल और यह है भूगर्भ। अब भूगर्भ में वह स्थान जहां पर भूकंप की उत्पत्ति होती है, भूगर्भ में वह स्थान जहां पर भूकंप की उत्पत्ति होती है, इसे हम कहते हैं फोकस या भूकंप मूल कहते हैं, जहां पे भूकंप की उत्पत्ति होती है। और यह भूकंप मूल सदैव जो है भूमि के अंदर, भूमि के भीतर भूगर्भ में होता है। इसके बाद धरातल पर वह स्थान जहां पर भूकंपीय तरंगों का सबसे पहले जो है अनुभव किया जाता है, यहां पे यदि हम अनुभव करते हैं तो इसे कहते हैं एपीसेंटर या भूकंप अभिकेंद्र की संज्ञा दी गई। और भूकंप अभिकेंद्र सदैव धरातल के ऊपर होता है और भूकंप मूल सदैव धरातल के भीतर होता है। तो यदि हम प्रश्न की बात करें कि प्रश्न में क्या पूछा गया है, वह बिंदु जहां पर भूकंपीय तरंगें सर्वप्रथम अनुभव की जाती, इसका मतलब है कि यह जो स्थान होगा यह धरातल पर स्थित होगा। कहां पर स्थित होगा? धरातल पर। और जो धरातल पर स्थित होता है उसे हम क्या बोलते हैं? एपीसेंटर कहते हैं, भूकंप अभिकेंद्र कहते हैं, भूकंप अभिकेंद्र कहते हैं। इसीलिए इसका सही उत्तर होगा वह होगा बी एपीसेंटर। फोकस का मतलब होता है भूकंप मूल, भूकंप मूल जहां पे भूकंप की उत्पत्ति होती है। आइसोसिस्मल लाइन इसे कहा जाता है सम, सम भूकंपीय रेखा या भूकंपीय समरेखा के नाम से जानते हैं कि वह लाइन काल्पनिक रेखा जो समान तीव्रता वाले भूकंप क्षेत्रों को मिलाती है उसे सम भूकंपीय रेखा या भूकंप समरेखा के नाम से हम लोग जानते हैं। और वीवर यह ज्वालामुखी क्रिया के दौरान जब धरातल से लावा ऊपर उठता है तो धरातल पर जो छिद्र होता है उसे हम वीवर की संज्ञा देते हैं। तो वीवर का संबंध ज्वालामुखी क्रिया से है, जबकि फोकस, एपिसेंटर और आइसोसिस्मल लाइन का संबंध भूकंप से होता है। भूकंप मूल, भूकंप अभिकेंद्र और समभूकंपीय रेखा के रूप में हमें जिसे जानते हैं। बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से न्यूनतम तीव्रता वाली भूकंपीय तरंगे कौन सी है? ए प्राथमिक तरंगे, बी द्वितीयक तरंगे, सी धरातलीय तरंगे और डी गौण तरंगे। तो देखिए भूकंप के दौरान जब भूकंप की क्रिया होती है तो दो प्रकार की भूकंपीय तरंगों की उत्पत्ति होती है और उन तरंगों का वेग और तीव्रता के आधार पर ही उनके प्रभावों का अध्ययन किया जाता है। तो सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि भूकंपीय तरंगें कौन सी हैं और किसकी तीव्रता ज्यादा होगी और किसकी तीव्रता कम होगी। तो देखिए, भूकंपीय तरंगों के बारे में बात करें तो भूकंपीय तरंगें दो प्रकार की होती है। कितने प्रकार की? दो प्रकार की। एक कहलाती है भूगर्भीय तरंगें और दूसरी कहलाती है धरातलीय तरंगें। भूगर्भीय तरंगें मतलब जो पृथ्वी के अंदर होती है उन्हें भूगर्भीय तरंगें, और जो धरातल पर होती है उन्हें हम धरातलीय तरंगें कहते हैं। भूगर्भीय तरंगें जो है दो प्रकार की होती है, एक होती है प्राथमिक तरंगें और दूसरी होती है द्वितीयक, यानी कि प्राइमरी वेव और सेकेंडरी वेव्स। प्राइमरी वेव्स यानी कि भूकंप उत्पत्ति के बाद, यानी कि भूकंप की उत्पत्ति के बाद सबसे पहले जो तरंगें उत्पन्न होती है उन्हें हम प्राथमिक तरंगें, प्राइमरी वेव्स कहते हैं। और प्राइमरी वेव्स जो है इनकी प्रकृति अनुदैर्ध्य प्रकृति की होती है। कैसी होती है? अनुदैर्ध्य, यानी कि ध्वनि तरंगें जो होती है उस प्रकृति की यहां होती है। और यहां ठोस, द्रव, गैस, यानी कि जो तीन माध्यम होते हैं, ठोस, द्रव और गैस, तीनों माध्यमों में, में यह गमन कर सकती है, तीनों माध्यम से गुजर जाती है। और इसीलिए इसका जो है प्राइमरी जो तरंगें होती हैं, जो प्राइमरी वेव्स होती है, प्राथमिक तरंगें, इसका सबसे ज्यादा वेग होता है ठोस में, उसके बाद जो है द्रव में, और सबसे कम होता है गैस में। लेकिन तीनों में यह गमन करती है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी तरंगें जो तीनों माध्यमों में गमन करती है, तो वहां प्राथमिक तरंगें होती है। और इसका वेग सबसे ज्यादा होता है, यह ध्यान रखना, यानी वेग जितना ज्यादा होगा तीव्रता उतनी ही कम होगी, क्योंकि ये बहुत स्पीड से चलती है, इसीलिए यह ज्यादा नुकसान नहीं देती है। और जिस भूकंप की तीव्रता ज्यादा होगी वह भूकंप ज्यादा विनाशकारी होता है, तो इसकी तीव्रता सबसे कम होती है और इसीलिए इसका प्रभाव बहुत कम दिखाई देता है, यानी कि सामान्य केवल कंपन होगा, किसी तरह का विनाश इससे नहीं होता है, ये ध्यान रखना। वेग ज्यादा होता है तो तीव्रता क्या होगी, कम होगी, तो इसीलिए ध्यान रखना प्राथमिक तरंगों का वेग ज्यादा होता है, तीव्रता कम होती है। इसके बाद बात करते हैं द्वितीयक तरंगें। द्वितीयक तरंगें यह अनुप्रस्थ तरंगें होती है जो प्रकाश तरंगों की भांति कार्य करती है और यह केवल ठोस में गमन करती है, यानी कि केवल और केवल ठोस माध्यम में ही यह गमन करेगी। यदि द्रव या गैस है तो वहां पर इनका अनुभव नहीं किया जाता है। और इसका जो वेग है इससे तो कम होगा, प्राथमिक तरंगों से कम होगा, लेकिन धरातलीय तरंगों से ज्यादा होगा, यानी कि प्राथमिक और धरातलीय तरंगों के मध्य की यह तरंगें होती है और इन्हें गौण तरंगें भी कहते हैं। ये ध्यान रखना, गौण तरंगें किसे कहते हैं, द्वितीयक तरंगों को ही गौण तरंगों की संज्ञा दी गई है, यानी गौण तरंगे कौन सी होती है? द्वितीयक तरंगे होती है। इसके बाद धरातलीय तरंगे। देखिए धरातलीय तरंगों के बारे में सबसे पहले एडवर्ड हब लव ने बताया था, इसीलिए इन्हें लव वेव या एल वेव भी कहते हैं। लव तरंगे, एल वेव या धरातलीय तरंगे, या तीनों एक ही, क्योंकि इसका नामकरण जो है वह एडवर्ड हब लव के नाम पर किया गया। अब यह जो तरंगे होती है इनकी गति बहुत कम होती है, और जब गति कम होगी तो तीव्रता ज्यादा होगी, और इसीलिए ध्यान रखना सबसे ज्यादा विनाशकारी तरंगे कौन सी होती है? विनाशकारी जो तरंगे हैं वह धरातलीय तरंगे होती है, और यह सतह पर गमन करती है। कहां? सतह पर गमन करती है, और सतह पर गमन करने के कारण यह विनाश ज्यादा करती है, जबकि प्राथमिक और द्वितीयक तरंगे यह भूगर्भीय तरंगे होती है। अब बात करते हैं प्रश्न की कि निम्नलिखित में से न्यूनतम तीव्रता यानी कि तीव्रता सबसे कम किसकी होती है, तो इसका सही उत्तर होगा ए। जिसकी तीव्रता कम होगी उसका वेग क्या होगा? अधिक होगा, और जब वेग अधिक होगा तो यहां कम विनाशकारी होती है, इन्हें इसका ज्यादा प्रभाव नहीं दिखाई देता। जबकि धरातलीय तरंगे हैं इनका वेग क्या होता है? न्यून होता है, इसीलिए तीव्रता क्या होती है? सर्वाधिक, और तीव्रता सर्वाधिक होने के कारण यह क्या होती है? विनाशकारी तरंगे होती है। तो ध्यान रखना, तरंगों को लेकर प्रश्न पूछा जा सकता है कि प्राथमिक तरंगे क्या होती है, या फिर प्रश्न यह पूछा जा सकता है कि भूकंप की उत्पत्ति के बाद सर्वप्रथम धरातल पर कौन सी तरंगों को महसूस किया जाता है। तो प्राथमिक तरंगों को, जिन्हें हम प्राइमरी वेव्स कहते हैं, सबसे पहले इसको जो है महसूस करते हैं, उसके बाद सेकेंडरी वेव्स को करते हैं, और सबसे लास्ट में कौन सी होती है? धरातलीय तरंगें होती है, एल वेव्स होती है, और क्योंकि इनकी गति सबसे कम होती है और तीव्रता सबसे ज्यादा होती है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से भूकंपीय तीव्रता मापन का पैमाना नहीं है। A seismograph, B Richter scale, C Mercalli scale और डी रोजी फेरल स्केल। देखिए भूकंपीय तीव्रता, सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि विज्ञान की वह शाखा जिसमें हम भूकंपीय घटनाओं का अध्ययन करते हैं उसे सिस्मोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सिस्मोलॉजी। सिस्मोलॉजी के अंतर्गत हम दो तरह का अध्ययन करते हैं, एक तो भूकंपीय तरंग का और दूसरा हम करते हैं भूकंपीय तीव्रता का। और इसके आधार पर ही भूकंप के प्रभाव, भूकंप का जो है क्या इफेक्ट रहा है या उसके क्या कारण है, इन सभी का हम अध्ययन जो है इसी सिस्मोलॉजी जो कि भूकंप विज्ञान से संबंधित है। और आपसे पूछा भी जा सकता है विज्ञान की वह शाखा जिसमें भूकंप संबंधी घटनाओं का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाती है? सिस्मोलॉजी कहलाती है, भूकंप विज्ञान कहलाती है, जिसमें हम भूकंपीय तरंगों का और भूकंपीय तीव्रता का अध्ययन करते हैं। और भूकंपीय तरंगों का अध्ययन या मापन करने के लिए जिस यंत्र का प्रयोग करते हैं उसे कहा जाता है सिस्मोग्राफ। क्या कहा जाता है? सिस्मोग्राफ। भूकंप लेखनी के नाम से हम लोग जानते हैं, भूकंप लेखनी या सिस्मोग्राफ का। जबकि भूकंपीय तीव्रता का जो मापन है इसके लिए हम रिएक्टर स्केल, मर्केली स्केल और रोजी फेरल स्केल का हम लोग प्रयोग करते हैं। तो देखिए निम्नलिखित में से भूकंपीय तीव्रता मापने का पैमाना नहीं है, इसका सही उत्तर है ए, सिस्मोग्राफ नहीं है, क्योंकि सिस्मोग्राफ से हम भूकंपीय तरंगों की प्रकृति का मापन किया जाता है, जबकि भूकंपीय तीव्रता मापने के लिए तीन प्रकार की स्केल है। इसमें से सबसे ज्यादा जो प्रचलित है वह रिएक्टर स्केल है। आपसे पूछा जा सकता है कि भूकंप की तीव्रता मापने की सरल जो है सर्वाधिक प्रचलित पैमाना या स्केल कौन सी है, तो रिएक्टर स्केल सबसे जो है प्रचलित है, जिसकी खोज किसने की थी? चार्ल्स रिएक्टर ने की थी। चार्ल्स रिएक्टर ने इसकी खोज की थी, इसीलिए इसे हम रिएक्टर स्केल के नाम से जानते हैं। बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से किसे कृत्रिम भूकंप की संज्ञा दी गई है? ए विवर्तनिकी भूकंप, बी ज्वालामुखी भूकंप, सी नियात भूकंप और डी बांध जनित भूकंप। देखिए सबसे पहले तो कृत्रिम भूकंप किसे कहते हैं? कृत्रिम भूकंप का मतलब है वह भूकंप जो कि मानवीय क्रिया के कारण जो है आया है, उसे हम कृत्रिम भूकंप कहते हैं। देखिए भूकंप के दो प्रकार होते हैं, यानी भूकंप के जो है कारण दो प्रकार के होते हैं, एक तो होते हैं प्राकृतिक कारण और एक होते हैं मानव जनित कारण। और जो मानव जनित कारण होते हैं उसके कारण यदि भूकंप आता है तो उससे हम कृत्रिम भूकंप की संज्ञा देते हैं। यदि हम बात करें सबसे पहले ए विवर्तनिकी जो भूकंप है, यहां प्लेट विवर्तनी के अनुसार, प्लेट प्लेट विवर्तनिकी के अनुसार जो धरातलीय प्लेटें हैं उनमें जब कंपन या गति होती है तो उसके कारण जो भूकंप आता है उसे विवर्तनिकी भूकंप कहते हैं। और यहां एक प्राकृतिक भूकंप है, मानव जनित भूकंप नहीं है। दूसरा है ज्वालामुखी भूकंप। यह जो है ज्वालामुखी क्रिया के कारण, ज्वालामुखी क्रिया के कारण जो भूकंप आता है उसे हम ज्वालामुखी भूकंप कहते हैं। यह भी एक प्राकृतिक जो है कारण है या प्राकृतिक भूकंप का जो है उदाहरण है। नियात जो भूकंप है यह आता है खनन क्षेत्र में, जो खाने होती है बड़ी बड़ी खनन क्षेत्र में कई बार जो है अचानक खानों का जो ऊपरी भाग ढह जाता है तो उसके कारण खनन क्षेत्र में जो भूकंप आता है उसे हम नियात भूकंप की संज्ञा देते हैं। और चौथा है बांध जनित भूकंप। और बांध जनित भूकंप का मतलब है कि बांध के टूटने से या बांध के कारण जो है भूकंप आता है उसे हम बांध जनित भूकंप कहते हैं। और बांध जनित भूकंप यहां एक मानव जनित भूकंप का कारण है, इसीलिए इसे कृत्रिम भूकंप की संज्ञा दी गई है। अब यहां ध्यान रखना, जिसमें भी मानव की प्रत्यक्ष भूमिका होगी वह कृत्रिम भूकंप होगा, और जिसमें मानव की प्रत्यक्ष भूमिका नहीं है वह कृत्रिम भूकंप की श्रेणी में नहीं आता है। इसलिए बांध जनित भूकंप में मानव की प्रत्यक्ष भूमिका रहती है, इसीलिए इसे कृत्रिम भूकंप की संज्ञा दी गई है। इसका सही उत्तर है वह है डी। बात करते हैं अगले प्रश्न की।
अगला है भूगर्भीय तरंगों के छाया क्षेत्र को दर्शाने वाला सही युग्म है। ए 0 से 105 डिग्री, बी 105 से 145 डिग्री, सी 0 डिग्री से 145 डिग्री और डी 145 डिग्री से 180 डिग्री। अब समझना यहां से, सबसे पहले तो भूकंपीय तरंगों का जो है छाया क्षेत्र किसे कहते हैं, तो ध्यान रखना छाया क्षेत्र का मतलब होता है वह क्षेत्र जहां पर भूकंपीय तरंगों का मापन नहीं होता है, यानी कि उस क्षेत्र में किसी तरह की भूकंपीय तरंगों का मापन नहीं होता है। अब हम यहां बात करते हैं भूगर्भीय तरंगों की। अब समझना, भूगर्भीय तरंगें, भूगर्भीय तरंगें दो प्रकार की होती है। एक तो होती है प्राथमिक तरंगें और दूसरी होती है द्वितीयक तरंगें। इसे हम प्राइमरी वेव और इसे हम सेकेंडरी वेव्स कहते हैं। अब जो प्राथमिक तरंगें यहां ठोस, द्रव और गैस तीनों में गमन करती हैं, जबकि यहां केवल कहां ठोस में गमन करती हैं। तो इसीलिए पृथ्वी के अंदर कुछ ऐसा क्षेत्र होगा जहां पर जो है यहां पर भूकंप की तीव्रता का अनुभव नहीं किया जाएगा, भूकंप की तरंगों का अनुभव नहीं होगा। तो उसकी बात करते हैं। देखिए वह क्षेत्र जहां भूकंपीय तरंगों का अभिलेखन नहीं होता है, भूकंपीय तरंगों का मापन नहीं होता है, उसे हम भूकंप छाया क्षेत्र कहते हैं। भूकंप छाया क्षेत्र की हम लोग संज्ञा देते हैं, भूकंप छाया क्षेत्र। अब भूगर्भीय तरंगों के बारे में पूछ रहा है। भूगर्भीय तरंगें दो प्रकार की होती, पी और एस। अब समझना पी, पी यानी कि प्राथमिक तरंगें, यहां जो है यहां है भूकंप मूल, भूकंप मूल से 105 डिग्री तक एस और पी दोनों तरंगों का जो है मापन होता है, लेकिन 105 से लगाकर 145 डिग्री के मध्य की बात करें तो यहां पर जो है पी और एस दोनों तरंगों का मापन नहीं होता है, इसीलिए भूगर्भीय तरंगों में दोनों तरंगों का जो छाया क्षेत्र होता है वह 105 से लगाकर 145 होता है, ये ध्यान रखना। यदि हम बात करें एस की, कि एस तरंगों का भूकंप छाया क्षेत्र क्या होता है, तो यहां जो है, यह है भूकंप मूल। भूकंप मूल से 105 डिग्री तक तो जो है एस तरंगों का मापन होगा, लेकिन 105 के बाद एस तरंगों का मापन नहीं होता है। इसीलिए प्राथमिक तरंगों का भूकंप छाया क्षेत्र कम होता है, जबकि एस तरंगों का यह है एस तरंग का जो है शैडो जोन है जो कि ज्यादा होता है, यानी सेकेंडरी वेव्स का भूकंप छाया क्षेत्र अधिक होता है और प्राथमिक तरंगों का भूकंप छाया क्षेत्र कम होता है। प्राथमिक तरंगों का तो 105 से लगाकर 145 डिग्री के मध्य होता है, जबकि एस का 105 से अधिक पूरा जो है वह एस का होता है। और इसीलिए हमें प्रश्न पूछा गया, देखिए भूगर्भीय तरंगों के छाया क्षेत्र को दर्शाने वाला। अब भूगर्भीय तरंगों में पी और एस दोनों को शामिल करेंगे, जब दोनों को शामिल करते हैं तो वह सही उत्तर कौन सा होगा? 105 से लगाकर 145 के मध्य पी और एस दोनों प्रकार की तरंगों का मापन नहीं होता है, इसलिए इसका सही उत्तर क्या होगा? बी इसका सही उत्तर होगा। 0 से 105 के मध्य पी और एस दोनों प्रकार की तरंगें जो है इनका मापन किया जा सकता है, लेकिन 105 से 145 के मध्य पी और एस दोनों का मापन नहीं होता है, इसीलिए यहां जो है दोनों तरंगों के लिए पी और एस दोनों के लिए यह जो है भूकंप छाया क्षेत्र को दर्शाता है। जो दोनों को दर्शाएगा वह भूगर्भीय तरंगों का छाया क्षेत्र कहलाता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण नहीं है। A Stromboli, B Cotopaxi, C Mauna Loa और डी फ्यूजियामा। देखिए सबसे पहले बात करते हैं ज्वालामुखी की, वॉल्केनो। ज्वालामुखी जो है यहां तीन प्रकार के होते हैं। एक तो होते हैं सक्रिय ज्वालामुखी, एक होते हैं शांत ज्वालामुखी और तीसरे होते हैं वह होते हैं सुषुप्त ज्वालामुखी। सक्रिय ज्वालामुखी का मतलब है ऐसे ज्वालामुखी जिनसे निरंतर लावा धरातल के ऊपर आता है, निरंतर उनमें उद्गार होता रहता है, उन्हें हम सक्रिय ज्वालामुखी कहते हैं। बात करते हैं स्ट्रोम्बोली। स्ट्रोम्बोली यह इटली में एक सक्रिय ज्वालामुखी है जो कि लिपारी द्वीप पर स्थित है। इटली के लिपारी द्वीप पर स्थित एक सक्रिय ज्वालामुखी है। कोटोपैक्सी की बात करें, यह इक्वेडोर में, इक्वेडोर में स्थित सक्रिय ज्वालामुखी जो कि विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी माना जाता है। तीसरा है मोनालाओ, यह हवाई द्वीप पर स्थित विश्व का सबसे बड़ा जो है सक्रिय ज्वालामुखी है। तो यहां ए, बी और सी यहां तीनों ही सक्रिय ज्वालामुखी है। लेकिन फ्यूजियामा की बात करें तो यहां जापान में है। कहां पर है? जापान में है। और यहां एक सुषुप्त ज्वालामुखी का उदाहरण है। किसका है? सुषुप्त ज्वालामुखी का उदाहरण है। इसका सही उत्तर है डी। सुषुप्त ज्वालामुखी का मतलब है ऐसे ज्वालामुखी जिसमें एक बार उद्गार होने के बाद कई समय तक उद्गार नहीं होता है, फिर अचानक उनमें से उद्गार होता है, तो ऐसे ज्वालामुखी को सुषुप्त ज्वालामुखी कहते हैं, जिसमें विश्व के दो प्रमुख सुषुप्त ज्वालामुखी हैं, एक तो फ्यूजियामा और एक आगे हम अध्ययन करेंगे विसुवियस जो कि इटली में है, और इटली का विसुवियस और फ्यूजियामा यह सुषुप्त ज्वालामुखी के सर्वश्रेष्ठ उदाहरण माने जाते हैं। तीसरे होते हैं शांत ज्वालामुखी। शांत ज्वालामुखी का मतलब ऐसे ज्वालामुखी जिनमें एक बार उद्गार होने के बाद पुनः उनमें उद्गार नहीं होता है या उद्गार होने की संभावना नहीं होती है, उन्हें हम शांत ज्वालामुखी कहते हैं। और इन तीनों में जो सबसे ज्यादा विनाशकारी होते हैं वह सुषुप्त ज्वालामुखी, यह सर्वाधिक विनाशकारी ज्वालामुखी होते हैं। सर्वाधिक विनाशकारी ज्वालामुखी की संज्ञा किसे दी गई? सुषुप्त ज्वालामुखी को दी गई है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म की पहचान कीजिए। एक और ज्वालामुखी है, दूसरी ओर देश है, और आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो है असुमेलित हुए। तो देखिए ए, सबसे पहले बात करते हैं पोपा। पोपा जो है फिलीपींस में नहीं है, पोपा है वह म्यांमार में है। कहां पर है? म्यांमार में है। और फिलीपींस में जो है उसका नाम है माउंट ताल वहां का जो है ज्वालामुखी है, तो इसलिए इसका सही उत्तर क्या है? ए है। देवबंद यह ईरान में है, सही है। चिम्बारोजी यह इक्वेडोर में है, यह भी सही है। और विसुवियस यह इटली में है और यह एक सुषुप्त ज्वालामुखी का उदाहरण माना जाता है। विसुवियस यह इटली में एक सुषुप्त ज्वालामुखी है। चिम्बारोजी, देवबंद और पोपा की बात करें तो यह शांत ज्वालामुखी की श्रेणी के अंतर्गत आते हैं और पोपा जो है यह म्यांमार में है और माउंट ताल जो है वह फिलीपींस में जो है प्रमुख ज्वालामुखी है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। विश्व में सर्वाधिक ज्वालामुखी किस देश में है? A Japan, B Ecuador, C Indonesia, D Philippines. देखिए विश्व में सबसे ज्यादा ज्वालामुखी जो है वह इंडोनेशिया में। कहां पर है? इंडोनेशिया में। इसका सही उत्तर है सी इंडोनेशिया। और इंडोनेशिया का जो मुख्य ज्वालामुखी है जिसका नाम है क्राकाताओ। क्राकाताओ यह इंडोनेशिया का एक सबसे प्रसिद्ध ज्वालामुखी है और सबसे ज्यादा ज्वालामुखी की संख्या कहां पर है? इंडोनेशिया में। यदि हम जापान में बात करें तो जापान में फ्यूजियामा है, जापान में फ्यूजियामा है। इक्वेडोर में आपको दो मिलेंगे, एक तो कोटोपैक्सी और चिम्बारोजी। कोटोपैक्सी विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है और चिम्बारोजी जो कि एक शांत ज्वालामुखी का उदाहरण है। और फिलीपींस की बात करें तो यहां पर आपको मिलेगा और एक है पीनाटुबो। यह दो यहां के जो है प्रमुख ज्वालामुखी है, लेकिन सबसे ज्यादा ज्वालामुखी कहां पर है? इंडोनेशिया में। इसीलिए इंडोनेशिया को ज्वालामुखी का देश भी कहा जाता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी जो कि भारत में स्थित है? ए एटेना, बी बैरन द्वीप, सी क्राकाताओ, डी नारकोंडम। देखिए सक्रिय ज्वालामुखी जो कि भारत में, भारत में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है जिसका नाम है बेरन द्वीप। इसका सही उत्तर है बी। और बेरन द्वीप जो है यह अंडमान निकोबार में है।
अंडमान निकोबार में जो है भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी स्थित है। हालांकि एक और सक्रिय ज्वालामुखी, एक और ज्वालामुखी है जिसका नाम है नारकोंडम, यह भी अंडमान निकोबार में है, अंडमान निकोबार में। जबकि नारकोंडम यह एक शांत ज्वालामुखी का उदाहरण है, बैरन द्वीप एक सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण है, यह ध्यान रखना। सक्रिय पूछा जाएगा तो बैरन द्वीप और शांत पूछा जाता तो नारकोंडम। एटेना की बात करें तो यह इटली में है। कहां पर है? इटली में सिसिली द्वीप पर स्थित जो है एक सक्रिय ज्वालामुखी है। सिसिली द्वीप पर स्थित सक्रिय ज्वालामुखी है और वह कौन सा है? एटेना है। क्राकाताओ यह इंडोनेशिया में है। इंडोनेशिया में स्थित प्रसिद्ध जो है ज्वालामुखी है क्राकाताओ। ये थे हमारे ज्वालामुखी के बारे में जो प्रश्न पूछा था। इसके बाद एक और प्रश्न जो कि आप लोगों से सबसे ज्यादा पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किसे रिंग ऑफ फायर पृथ्वी का अग्नि वलय की संज्ञा दी गई है? ए परिप्रशांत महासागरीय पेटी, बी मध्य महाद्वीपीय पेटी, सी मध्य अटलांटिक पेटी और D great African rift valley. देखिए रिंग ऑफ फायर पृथ्वी का अग्नि वलय यानी कि जहां पर सबसे ज्यादा ज्वालामुखी है उसे रिंग ऑफ फायर कहते हैं और विश्व में सबसे ज्यादा ज्वालामुखी वहां परिप्रशांत महासागरीय पेटी में है, इसलिए इसका सही उत्तर है ए परिप्रशांत महासागरीय पेटी को जो है पृथ्वी का अग्नि वलय कहते हैं कि प्रशांत महासागर के चारों ओर जो एक श्रृंखला है, ज्वालामुखियों की श्रृंखला है, उसे ही क्या कहा जाता है? रिंग ऑफ फायर कहलाता है, जिसका विस्तार कहां से है? जिसका विस्तार दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, रूस, जापान, फिलीपींस तक जो है प्रशांत महासागर के चारों ओर है। और यहां पर जो है विश्व के प्रमुख ज्वालामुखी है। दक्षिण अमेरिका में जाते हैं तो इक्वेडोर में कोटोपैक्सी और चिम्बारेजी मिलते हैं। उत्तरी अमेरिका में हम अलास्का में जाते हैं तो दस हजार द्वारों की घाटी जो हम आगे पढ़ने वाले हैं। रूस में जाते हैं, जापान में फ्यूजियामा मिलेगा, फिलीपींस में जो है पीना टैबू है, माउंट ताल जैसे जो है ज्वालामुखी मिलते हैं जो प्रशांत महासागर के चारों ओर है। और विश्व में सबसे ज्यादा भूकंप, यदि भूकंप का भी प्रश्न आता है तो विश्व में तिरसठ प्रतिशत जो भूकंप है वह इसी परिप्रशांत महासागरीय पेटी में आते हैं। विश्व में सबसे ज्यादा भूकंप भी कहां आते हैं? इसी जगह आते हैं। इसके बाद मध्य महाद्वीपीय पेटी, यहां पर इक्कीस प्रतिशत जो है भूकंप आते हैं। और यहां पर परिप्रशांत महासागरीय पेटी के बाद में सबसे ज्यादा ज्वालामुखी है वह मध्य महाद्वीपीय पेटी में, जिसके अंतर्गत स्पेन है, पुर्तगाल है, इटली है, ईरान है, इंडोनेशिया जो है, म्यांमार है। यहां विश्व के जितने भी देश हैं यहां सब मध्य महाद्वीपीय पेटी के अंतर्गत आते हैं। और यहां पे जितने भी जो है ज्वालामुखी है, चाहे म्यांमार का पोपा है, ईरान का देवबंद है, इंडोनेशिया का क्राकाताओ है, इटली का एटेना है, स्ट्रोम्बोली है, विसुवियस है, इन सभी को जो है मध्य महाद्वीपीय पेटी का भाग माना जाता है। और भारत का जो हिमालय पर्वतीय क्षेत्र है जो कि भूकंप प्रभावित क्षेत्र के अंतर्गत आता है, वह भी इसी मध्य महाद्वीपीय पेटी के अंतर्गत आता है। तो इसीलिए यहां से प्रश्न पूछा जा सकता है कि हिमालय पर्वतीय क्षेत्र निम्न में से किसका भाग है, तो मध्य महाद्वीपीय पेटी का भाग है। और विश्व में सबसे ज्यादा भूकंप या ज्वालामुखी कहां है? विश्व में सबसे ज्यादा भूकंप परिप्रशांत महासागरीय पेटी में आते हैं और सबसे ज्यादा ज्वालामुखी भी इसी परिप्रशांत महासागरीय पेटी में। इस कारण इसे ही पृथ्वी का अग्नि वलय, रिंग ऑफ फायर कहा जाता है। इसके अलावा कुछ और फैक्ट जो हमसे पूछे जा सकते हैं, एक तो पूछा जा सकता है दस हजार धुआरों की घाटी, दस हजार धुआरों की घाटी यह कहां पर है? तो यह अलास्का में है। कहां पर है? अलास्का, जो कि किसका भाग है? यूएसए का भाग है, उत्तरी अमेरिका में। वहां पर दस हजार धुआरों की घाटी है। इसके अलावा एक पूछा जा सकता है भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहते हैं? यह स्ट्रोम्बोली को कहा जाता है। स्ट्रोम्बोली जो कि एक सक्रिय ज्वालामुखी है।
सक्रिय ज्वालामुखी है। और यह कहां पर है? तो यह जो है लिपारी द्वीप इटली में, इसे जो है भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं। एक और पूछा जाता है प्रशांत महासागर का मोती, और प्रशांत महासागर का मोती जो है यह हवाई द्वीप को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? हवाई द्वीप को कहा जाता है। और यहां पर जो है मोना लाओ सक्रिय ज्वालामुखी है। कैसा है? मोना लाओ सक्रिय ज्वालामुखी है, जो कि विश्व का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी है। और एक पूछा जाता है भूकंप का देश किसे कहते हैं? जापान को कहते हैं। विश्व में सबसे ज्यादा भूकंप कहां आते हैं? जापान में आते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि यह परिप्रशांत परिप्रशांत महासागरीय पेटी के अंतर्गत आता है और परिप्रशांत महासागरीय पेटी में सबसे ज्यादा क्या आते हैं? भूकंप आते हैं। और एक और कि किस महाद्वीप में भूकंप या ज्वालामुखी नहीं है, तो वह है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में भूकंप नहीं आते हैं या ज्वालामुखी क्रिया नहीं होती। तो यह कुछ फैक्ट जो है हमें एग्जाम में पूछे जाते हैं, डायरेक्ट फैक्ट हमें एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो ये था हमारा आज का सेशन जिसमें हमने REET 2022 के टॉप एमसीक्यू में ज्वालामुखी और भूकंप को लेके जितने भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं उन पर हमने चर्चा की है। और यहां से इसी टॉपिक को लेके एक या दो प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। और इसी तरह से हम हर एक जो हमारे सिलेबस के टॉपिक हैं, चाहे वो विश्व का भूगोल हो, चाहे वो हमारे भारत का या राजस्थान का भूगोल है, राजस्थान की कला संस्कृति है, राजस्थान का जो है इतिहास है, राजनीतिक विज्ञान है या इतिहास के जो महत्वपूर्ण टॉपिक हैं उनको लेके कैसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, उन सभी की हम इसी तरह से टॉपिक वाइज जो है टॉप एमसीक्यू से आपके साथ जो है नियमित रूप से रोजाना 20 दिन तक यानी 1 जुलाई से लगाकर 20 जुलाई तक हम नियमित आपके साथ रहने वाले हैं। तो अपनी तैयारी को साथ-साथ जारी रखें और रीट जो क्वालिफाई एग्जाम है इसको क्लियर करके मेन एग्जाम के लिए जो है अपने आप को तैयार कीजिए और साथ ही साथ जो है एक टीचर बनने का, जो आपका एक शिक्षक बनने का, एक अध्यापक बनने का जो आपका सपना है उसको पूरा कीजिए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.